अधकार आईशा उमर ने भी टिक्टॉक पर एंट्री दे दी पाकिस्तानी अधकार आईशा उमर ने भी समाजी रापते की वेबसाइट टिक्टॉक पर एंट्री दे दी रापते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर भी टिक्टॉक जॉइन करने के हवाले से मद्दाहों को आज शौमर ने लिखा कि आपको मालूम है कि मैंने टिक टॉक जॉइन कर ली है मेरी वीडियोज इंस्टागेम स्टोरीज में भी मौजूद है खोश ठिकाने लग जाते हैं सरजल का शादी के बाद दिया गया बियान वाइरल 24 के मगबूल तरीं जोडी सरजल अली और आहद रसामीर की मुबयना तलाग के बाद मुख्तलिक दावे सामने आ रहे है इन दावों में आहद और सरजल की मुबयना तलाग को कहीं सरजल की फिल्मों में काम करने तो कहीं आहाद रजामीर को मुबयना अफिर्स से जोड़ा जा रहा है अब सोशल मीडिया पर सजल का एक और बयान वाइरल हो रहा है सजल का कहना था कि शादी के बाद इनके काम में तो कोई खास तबदीली नहीं आई लेकिन शादी के बाद जाती जिन्दगी में काफी तबदीलिया और ऐसी तबदीलिया आती हैं कि खोश ठिखाने लग जाते है राकिसावन की जहास उड़ाने की खुआहिश ने मुसाफरों के होश उड़ा दिये भारती अदकारा राकिसावन सोशल मीडिया पर बहुत मुद्धरिक रहती है वो पल पल की खबर अपने मुद्धाओं के साथ शेयर करती है और अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के जरिये वो अपने मुद्धाओं के तफ्रीफ रहम करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती